दोस्तों यहां पर बात करें तो एक जमाने में जो मीडिया टेक यहां पर गरम गरम प्रोसेसर बनाती थी लेकिन ठंडे होते थे पर्फॉर्मेंस में आज ठंडे ठंडे प्रोसेसर बना रही है जो गरम है यहां पर पर्फॉर्मेंस में जी हां दोस्तों आज मैं आप से बात करने वालों Media Tech Processor में मतलब यह राखेर ऐसा क्या कर दिया Media Tech ने कि मतलब एक जमाने में उसके Processor इतिजादा गरम होते थे कोई उसको recommend नी करता था और आज आप यह हालत होगे खुद Media Tech वाले पते क्या कहते हैं कि market में सरफ एक ही company जिसके Processor गरम होते हैं और वो हम नहीं है सीधा सच्दे बाद बता हूँ Qualcomm की तरफ इशारा कर रहे थे Snapdragon, Triplet, 8 Gen 1 में जो हीटिंग हो रही है उसके बारे में तो चलिए दोस्तों आज बात करते हैं आखर इसके बारे में कि Snapdragon चाहाँ गरम होता जा रहा है फ़र MediaTek ठंडे Processor भी निकाल रहा है लेकिन Performance भी अची दे रहा है और लग रहा है कि Demensity 9000 पहली बार शाथ Qualcomm Snapdragon से आगे निकल जाए वेल इसकी वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं पता लगाते हैं पीछे की सच्चाई क्या चल रही है तो वीडियो के आप लग को पसंदा है तो लाइक कर देना चल को सब्सक्राइब कर देना सबसे बहले एक important बात बताने वालों कि MediaTek के Processor में गरमी कहां से आती थी देखो ऐसे कोई नई चीज नहीं कि Mobile Phone के Processor गरम ही नहीं होते देखो हर Mobile Phone का Processor कहीं नहीं गरम होता है अब काम वो करेगा तो थोड़ा बहुत गरमी होगी अगर आप गेम खेलोगे तो पीछे का हिस्सा थोड़ा जादा वार्म होगा ये एक natural चीज है लेकिन problem तब आ जाती जब जरूँ से जादा गरम हो जाए उसकी performance यहाँ पर throttle हो जाए आपको performance में dip देखने को मिले frame drop देखने को मिले lag देखने को मिले phone में hang देखने को मिले phone unusable हो जाए गरम हो जाए उस चीज को कहा जाता है overheating और overheating की problem MediaTek के काफी सारे processor में थी एक जमाने में उन्होंने अपनी helio x series निका ली थी और उस series पर उन्होंने क्या focus रखा था कि हम यहाँ पर callcom snapdragon से लड़ेंगे उनके 800 series की बराबरी करेंगे लेकिन पता क्या हुआ वहाँ पर उन्होंने ये सब करने के लिए multiple core घुसा दी थी क्योंकि शुरूबात में मीडिया टेक बिल्गुली high end processor नहीं बनाता था शुरूबात उन्होंने सस्ते phone के processor budget phone के processor उस जमाने में काफी सारी companies और चाइना से import करके ला थी थी phone majority में मीडिया टेक का ही processor लगा रहता था और ये चीज रहती थी मीडिया टेक में कि अच्छे से optimization नहीं होता था processor बस उठा के लगा दिया कुछ company ने यहाँ पर धंग से काम किया नहीं और add the end of the day end user को यहाँ पर hitting की problem होती थी और उस जमाने में तो मीडिया टेक के phones के अंदर updates भी आपको देखने को नहीं विलते थे फोन जिस पर उसी पर चलता रहेगा कोई software update भी नहीं आ रहा यहर यह कहानी चल रहे थे और उस जमाने में Qualcomm वाले बहुत ही अच्छी चीज़ परफॉर्म कर रहे थे अच्छी performance वाले बढ़िया chipset मज़या चाह जाता था लेकिन फिर क्या होता है जब यहां पर आती है बारी Realme 1 की अब देखो Realme ने Realme 1 निकाला था 10,000 रुपे से कम कीमत में लेकिन उसके अंदर पता है खास बात क्या थी कि वो Helio के P60 के साथ आता था और पहली बार दुनिया को पता जला कि Helio P60 के बाद जो P-series के चिपसेट से वो भी अच्छे रहते हैं और उनके अंदर भी हीटिंग यहाँ पर कंट्रोल है क्योंकि Helio P60 में इनोंने एनरजी एफिशेंट प्रोसेसर बनाया था Realme वालोंने अपने जो उसको भी थोड़ा ऑप्टेमाइज किया था ताकि अच्छे तरीके से यूज कर ले बैटरी कम खाए हीटिंग कम हो उसके अंदर और एक अच्छी पॉफॉमेस दे और जब 10,000 के नीचे बढ़िया प्रोसेसर निकाल कर देते हैं तो लोगों को ये चीज़ पसंद आती है और वहां से Realme और Mediatek दोनों की कहानी में बदलावाना शुरूआ और फिर के आती Mediatek उन्होंने अपने G-series के प्रोसेसर निकाले जिसके आप लोग आते G80, G85 या फिर बात करें G90T की देखो उनका main name यहाँ पर यह था कि gamers के लिए market भड़ रहा है तो एक अच्छा processor बनाते हैं जिसके अंदर एक अच्छा CPU, GPU दोनो हो और एक gaming experience ले ले सस्ते price के अंदर यह उनका major concept था और G80, G85 वाले काफी अच्छे phones हमें देखने को ले जिनमें 10-11,000 रुपए में कच्छा gaming का मज़ा लिया जा सकता है G90T जब आया था तो यह भी काफी कच्छा chipset था उसके अंदर भी processor तो ऐसा था कि 7-8 series है आपर टक्कर ले रहा था और एक अच्छा GPU होने खरड़ आपको एक अच्छा gaming experience था फिर इसी में क्या हुआ G-series के बाद G-95 निकाला अभी G-96 को निकाल दिया थोड़े बाद modification वगरा करके G-85 उनका चल रहा था तो G-88 को उन्होंने निकाल दिया G-series उनकी successful थी ना heating होती थी लेकिन इनके अंदर आपक अच्छा gaming का या परफॉर्मेस के एक अच्छा experience ले सकते थे और यहां में budget series के अंदर यहां पर Qualcomm को काटना इनोगेंट्स चुरू किया लेकिन कहानी में असली तुस तो अवान है वाला था पता है वो कैसे क्योंकि अब यहां पर MediaTek 5G के अंदर उतर रही थी हाँ Qualcomm वालों ने 5G के शुरूआत करी थी पहला 5G प्रोसर निकाला 5G के शुरूआती मोडम उन्होंने निकाले सब कुछ उन्होंने यहां पर कर रहे थे 5G का इंटीग्रेटिट मोडम हैं और कुल मिलाके बात करें 5G के अंदर उन्होंने अच्छे चिप्स बराना शुरू करें और उनकी कीमत कम रखी एवन एक रास की बात बता हूँ अप लोग को मीडिया टेक के प्रोस्टर में ज्यादा 5G बैंड डालना अससता पड़ता है ऐस कंपेर टू कॉल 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 कॉम वाले ज्यादा पैसा चार्ज करते हैं इस बात का कि 5G लेन अप और पैसा दो बैंड चाहिए उसका और पैसा लो और इसलिए डिमेंसिटी वाली लाइनप के फोन से पॉपलर होना शुरू हुए क्योंकि यहां पर लोगों कुछ आई तब बजेट में 5G और मीडिया डिमेंसिटी ने ये चीज़ करना शुरू कर दी और देखा है तो बिलो 30,000 के अंदर अच्छे 5G फोन मीडिया डिमेंस प्रोसर से कंपीट करना चाहते थे लिकिन फिर भी जो मीडिकनी अइनट बारास होना ये चैब बीच के मिटर से घ्र簡 दी से आप凡़ हालें चीण करते बाराइ मिला शुरू कहसे लिएच्ज यहां पर लिसकि यहां पर किंवाट औरतवर यही एक रीजन था, कि OnePlus जैसी कंपनी, जिसने कभी MediaTek का प्रोसर अपने फोन के अंदर कभी डाला नहीं, नौट 2 के अंदर Dimensity 1200 लोकिया है, Poco F3JT जो की एक प्रॉपर गेमिंग फोन था, गेमिंग फोन के अंदर Dimensity 1200 को इंट्रिड्यूस किया गया, जिससे आपको बेटर performance देखने को मिल सके, और rate भी फोन का सहीर है, यहाने कि MediaTek के अदर speciality बनगी, कि अच्छा processor बना थोड़े कम rate के अंदर बराबर 5G का support दो, लेकिन अच्छी performance यहाँ पर दो, और Dimensity उनके लिए काफिक solid reason बना, हाला कि अभी भी 5G के अंदर, उनके processor में millimeter wave का support देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन उमीद की जारी है, 5G millimeter wave का support ही future के processor में लाएंगे, देखते हैं चीज़ का बात यह कब नहीं आती, इसके साथी बात करें तो, Dimensity प्रोसर में एक दो problem में अभी भी जूड़ी है, जैसके बात करें, कस्टम रॉम्स का support अभी भी तच्छन नहीं है, करनल सोर्स जित्ती अवेलेबल नहीं होते, Dimensity वाले फोन में updates अभी भी लेट आते, और हाँ, Gcam का support अभी भी देखने को नहीं मिलता यार, क्या बात कर रहे हो यार, 2022 आगया यार, अब तो चीजे सोधर लो, ये कुछ चीज़ें जहांबे media tech को भी भी काम करना वाकि है, लेकिन वहीं बात करें, Dimensity 9000 से यहां पर चीज़ों में बदलावाना शुरू हो गया है, क्योंकि अब लग रहा है कि यहां पर Snapdragon 8 Gen 1 से यहां पर directly compete कर रहा है, क्योंकि बात की जाए तो Dimensity 9000 आएगा Q2 2022 के अंदर, और बात की जाए तो सुनने में है कि शाद 1 प्लस 10 आर या 1 प्लस 10 में प्रोसर देखने को मिले है, क्योंकि performance wise, यानि कि अभी जो उसके benchmark हमारे सामने आए, CPU की performance में ज़ादा निकल गई यह Snapdragon 8 Gen 1 से, और यह ज़ादा better technology, यानि कि TSMC की 4NM वाली technology पे based है, इसका मतलब यह कि Qualcomm Snapdragon से ज़्यादा efficient होगा, ज़्यादा इसके नदर cache देखने को मिल रही है, ज़्यादा इसकी clock speed देखने को मिल रही है, यानि कि powerful processor है, जो कि 8 Gen 1 से थोड़ा ज़्यादा powerful है, लेकिन सब CPU side में, GPU side में अभी थोड़ा सब पीछे है, लेकिन देखना है कि अगर Snapdragon 8 Gen 1 में, अगर heating as such में हो रही है, और ये control नहीं कर पाती कंपनी, तो हो सकते हैं, वो Demensity 9000 के उपर move करें, जो कि जहां तक initial report आई, कि Demensity 9000 से काफी सारी companies impressed है, उसकी performance है, और अगर वो सही rate के अंदर एक अच्छा process deliver हो जाए, तो वो बहुत इचे तरीके से जा सकते हैं, लेकिन अब यहीं problem आती है, कि अगर Demensity 9000 का rate यहां पर लग रहा है, जादा होगा, क्योंकि Media Tech ने देखा जा तो फहले budget process अच्छे से बनाए, फिर mid range पे गए, फिर 5G के अंदर गए, और फिर 5G के अंदर Dimensity 1200 से, लेकिन Demensity 9000 का use करके, यह लोग एक तम टॉप category में आ गया, और एक बावत हो मेरे को, अभी देखके ऐसा लग रहा है कि Demensity 9000 के phones होंगे, अच्छे आएंगे, लेकिन कीमत यहाँ पे जादा हो सकती है, जो कि हो सकती 40,000 के उपर, यारे कि 40-45,000 की range टच कर सकते हैं, अब देखना रहाएगा कि उस range के अंदर, लोग Qualcomm Snapdragon को चूज करते हैं, यह एक देखने वाली बात है, और यह भी देखना होगा, कि क्या GPU के कारण Dimensity के अंदर हीटिंग होती है की नहीं होती, तो एक चीज है, Dimensity 9,000 के उपर अपनी आख बनाएं रखना, अच्छे फोन्स उसके आने वाले, काफी सारे OnePlus के फोन्स में देखने को मिल सकता है, और दोर बात करें तो इसके नीचे लेवल के Dimensity 8,000 जैसे प्रोसर भी यहाँ पर आने वाले, तो वो एक चीज है, यहानि कि पहले एक जमाने में क्या होता था, MediaTek के प्रोसर में बैक्टरी जादा खाते थे, वो प्रोब्लम सॉल्फ हो गई, लेटेस टेकलोजी देखने को नहीं मिलती थी, वो प्रोब्लम सॉल्फ हो गई, MediaTek के प्रोसर बहुत ही जादा यहाँ पर हीटिंग करते थे, वो प्रोब्लम खतम हो गई, ऐसे बाकी प्रोब्लम को भी अगर यह लोग खतम करते थे, तो वो एक काफी बेटर चीज़ है, हाला कि एक और बात मैं आपको बता सकता हूँ, MediaTek के प्रोसर देखा जाए, तो मॉबाइल फोन में अब धीरे धीरे अपनी जगे बना रहे है, लेकिन दूसरी जगे MediaTek ने अपनी अच्छी जगे बना ली है, जैसे की बात की जाए, यहाँ पर आपके Majority Sony के जित्ती भी Android TV आते है, उनके अंदर MediaTek का प्रोसर होता है, Majority Smart TVs में होता है, Amazon की Fire TV Stick होगई, Amazon Echo का Smart Speaker आता है, इन सब के अंदर आपको MediaTek के जिपसी देखने को बते हैं, तो देखा तो MediaTek ने अपनी अच्छी जगे बना ली है, लेकिन at the end of the day सर्फ एक चीज़ माईने रखीती है, कि अगर ये लोग अच्छा प्रोसर बना ले, वो matter नहीं है, कमपनिया जो है, वो आखर जब फोन जब बना रही है, देखते हैं, future के अंदर MediaTek के chips यहां क्या कामाल करते हैं, लेकिन देखके कहानी काफ ये अच्छी लेगी, ये एक जमाने में जब वस्ट होते थे, अब वो एक जमाने में best processors के category में आ गए, तो दोस्तों इस सारी कहानी खतम होती है, यहां पर वीडियो अगर आप लोगों पसन है, तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को हैं सब्सक्राइब कर देना, तेंक आपको वीडियो देखने के लिए, आप से लो नेक्स्ट वन बे, गुट बाई!